Hello friend, welcome to my YouTube channel green arch. आज की वीडियो में मैं bathroom Interior Design के बारे में डिस्कस करूँगा, तो मेरे वीडियो में बने रहिए। मैं बहुत ही अच्छे अच्छे टिप्स बताऊंगा जिससे आप अपने घर का bathroom जो है उसको design कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं किस तरह से रेक बनाया गया है और रेक के नीचे लाइटिंग लगाई गई है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। गोल्डन में वार्म लाइट है और नीचे भी आपका वैसा ही है, एक तरफ बैठ हैंड वाश है और एक तरफ कमोड है और उसके बगल में आपका नहाने वाला है। तो यहाँ पे आप देखिएगा तो किस तरीके से प्लांटेशन यूज़ किया गया है, डेकोरेटिव आइटम्स का यूज़ किया गया है बाथरूम्स में। ओके, और यहाँ पे देख रहे हैं हैंड वॉश का यूज़ किया गया, उसके नीचे आपका रेक वगैरह दिया गया है टॉवल वगैरह रखने के लिए। और यहाँ पे आप देख रहे हैं किस तरीके से design किया गया है, बहुत ही छोटा सा स्पेस है। अगर आप देखिए, अगर आपको मैं एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ कि अगर आप दो कमोड देना चाहते हैं, एक इंडियन और एक वेस्टर्न, ओके, अगल बगल, तो आपको मिनिमम साढ़े पाँच फीट का जगह होना चाहिए। पाँच भी चलेगा मगर साढ़े पाँच फीट का होगा ना तो वो बेस्ट होगा। ओके, साढ़े पाँच फीट का, तभी आप एक इंडियन एक वेस्टर्न कमोड आप एक साथ अगल बगल दे सकते हैं। ओके, और सामने वाला पार्ट में bathroom दे सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं तो ये आपका साढ़े तीन फीट एरिया जो है यहाँ पे देख रहे हैं पीछे में आपका ले रहा है। और उसके बाद जो है आपका रेक वगैरह या फिर जो भी कमोड वगैरह यहाँ पे यूज़ किया गया, बनाया गया है। अगर यहाँ आप देखिएगा तो यहाँ पे एक तरफ हैंड वाश है और एक तरफ आपका कमोड डाला गया है, जो कि आपका ढाई ढाई फीट का दोनों एरिया यूज़ कर रहा है, यानी पाँच फीट आराम से आपका सफिशियंट है। ओके, अगर अगल बगल ऐसा कुछ दे रहे हैं, आपका प्लानिंग है तो ये हो गया बड़े bathroom के लिए। बड़ा bathroom में अगर लग्जरी bathroom बनाना चाहते हैं तो इस तरह का design आप दे सकते हैं। टाइल्स वगैरह कैसा लगाना है ये भी आप आर्किटेक्ट या अपनी Interior डिज़ाइनर से भी पूछ सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं पीछे में बैक साइड में ब्लैक का और वाइट का कॉम्बिनेशन देख करके पूरा पार्ट को बनाया गया। यहाँ पूरा ब्लैक टाइल्स का यूज़ करके पूरा बनाया गया है। तो कोशिश करें कि अगर आपका छोटा bathroom है तो वाइट टाइल्स का ही यूज़ करें, जिससे स्पेसियस लगता है bathroom. ओके, तो यहाँ पे देख रहे हैं कि मिरर का यूज़ किया गया है, पीछे में राउंड मिरर है, उसके पीछे स्ट्रिप लाइट दिया गया है, लाइट का यूज़ किया गया, बनाया गया है, ऑलरेडी बना बनाया आता है आपको। तो आप अपने जहाँ भी ग्लास का डिज़ाइनिंग होता है ना, ग्लास मिरर बनता है, वहाँ पर आप जाके पूछेंगे ना तो वो आपको सस्ते में बना देंगे। जो भी आपको जैसा भी आपको design चाहिए वैसा बना देंगे। जैसे यहाँ वार्म लाइट का यूज़ किया गया है, जैसा भी आपको मिरर चाहिए तो यहाँ पर मिरर का यूज़ आप देख रहे हैं, काफ़ी सुंदर लगता है, काफ़ी अच्छा लगता है, अट्रैक्टिव लगता है। मिरर का यूज़ हमेशा आपको bathroom में करना चाहिए, जिससे जो bathroom का लुक है ना वो इन्हेंस हो जाता है। और कुछ स्टोरेज पार्ट भी बनाना चाहिए। ओके, और इस तरह से रेक वगैरह देख रहे हैं तो इस तरह से रेक आप ज़रूर बनाएं अगर आपका बड़ा स्पेस है तो। अगर बड़ा स्पेस नहीं है तो आप रेक वगैरह ना डालें, क्योंकि ये स्पेस जो है ये थोड़ा सा लेता है। ओके, यहाँ पे देख रहे हैं कॉर्नर में आपका bathroom बनाया गया है, जो कि आपको सेपरेट रख दिया गया है, ग्लास से पैक कर दिया गया है और बाहर में आपका कमोड है। तो इसी टाइप का बनाया जाता है, क्योंकि बारिश जब हम लोग नहाते हैं तो बारिश पानी जो है बाहर की ओर ना आए, इस कारण से वेट रहे, बाहर का एरिया जो है वो ड्राई रहे, इस कारण से ऐसा देते हैं। ओके, तो bathroom वाला पार्ट जो है ना हमेशा लास्ट में जाता है, टॉयलेट वाला फ्रंट में आता है। ओके, तो यहाँ से आप देख करके डिज़ाइनिंग आप कुछ कुछ जो डिज़ाइनिंग है वो सेलेक्ट करके आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर मैं वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, have a nice day.